So hey guys, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Shakespeare's Sister, जो कि लिखी गई है बाय Virginia Woolf. तो सबसे पहले अगर हम बात करें, आपको क्या लगता है अगर शेक्सपियर की एक सिस्टर होती, हम ये जो है एक इमेजिनरी बात कर रहे हैं कि अगर शेक्सपियर की एक सिस्टर होती तो क्या उसे भी इतनी ज़्यादा जो है हम कह सकते हैं इक्वालिटी मिलती या इतनी ज़्यादा सेम टू सेम जो है सारी चीज़ें मिलती जो कि एक शेक्सपियर को मिली थी? तो आपको क्या लगता है? I know you haven't thought of it yet. आपने आज तक कभी सोचा नहीं ये होगा कि ये बात के बारे में कि शेक्सपियर की अगर सिस्टर होती तो क्या होता। बट Virginia Woolf जो इस चीज़ के बारे में सोचती हैं एंड वो लिखती है इसके बारे में एंड वो बताती हैं कि उनकी सोच जो वो क्या है, क्योंकि मैंने उनके हिसाब से उस समय में जो है लड़कों को ज़्यादा वो मिलती थी, मतलब हम कह सकते हैं एक टाइप से फ्रीडम, ना कि लड़कियों को। Virginia Woolf जो है एक प्रो-, प्रोलिफिक राइटर है of twenty century. She is the first women writer जिन्होंने अडॉप्ट किया है एक female aesthetic as well as for her writings. जो रूम है of one's own recounts the cultural and literary history of women writers and the socio political condition in which these women have written. सबसे पहले अगर हम बात करें ना एज अ क्लैरिफिकेशन, उन्होंने ये भी ऐड किया है कि हो सकता है कि उनको जो है शेक्सपियर की जो सिस्टर है उनको भी सेम सारी अपॉर्चुनिटीज़ मिलती, बट उन्होंने बताया है अपने पॉइंट ऑफ व्यू से। When was Virginia Woolf essay Shakespeare Sisters publish? तो ये पब्लिश हुआ था मेनली 1928 में। वुल्फ ने स्ट्रक्चर किया है और मेनली उन्होंने सारी लॉजिकल बातें करी है। Cats do not go to heaven, उन्होंने ये भी बोला है कि कैट्स कभी हेवन में नहीं जाती। Women can not write the plays of Shakespeare. And उन्होंने ये भी बताया कि जैसे शेक्सपियर का नाम इतना ऊंचा था, कभी इतना नहीं लगता कि कभी किसी वुमेन का नाम इतना ऊंचा हो पाएगा इन राइटिंग। वुल्फ जो है वो एक्सपोज करती है डबल स्टैंडर्ड्स। वो ये बताती है कि एट द सेम टाइम, एक टाइम पे तो हम बोलते हैं कि हम वुमेन्स को इतनी पावर देना चाहते हैं, हम इतनी फ्रीडम देना चाहते हैं, but at the second time हम ये भी नहीं कभी इमेजिन कर पाएंगे कि शेक्सपियर की अगर सिस्टर होती या शेक्सपियर जैसे अगर और कोई राइटर होती एज अ वुमेन तो उसकी क्या पोजीशन होती। शेक्सपियर की जो मदर है जो कि मतलब कि उन्हें इतना ज़्यादा हेल्प करती हैं, मतलब कि उनको स्कूल वगैरह के लिए तैयार करती थी शेक्सपियर को, बाद में उन्होंने उनको इतनी फ्रीडम दी, इतनी छूट दी, इतनी सारी, मतलब कि एक बच्चे को पढ़ाने के लिए उनके पेरेंट्स को बहुत ज़्यादा सेक्रीफाइसेस करने होते हैं, तो वो सब किए उन्होंने एंड आखिर में शेक्सपियर जो है वो शेक्सपियर बन पाए। तो क्या वो इतनी सेक्रीफाइसेस, इतनी सारी अपॉर्चुनिटीज़ जो है वो अपनी बेटी को देते हैं? नहीं। He was a wild boy who poached rabbits, shot a deer and had married a woman in the neighbourhood and fathered a child at a young age. उन्होंने एस्केप किया है, then he escaped from his responsibilities and फिर वो लंदन चले गए in search of a better fortune. तो इससे आपको ये पता चलता है शेक्सपियर ने चाहे राइटिंग में अच्छे हों, वो चाहे वो हर चीज़ में अच्छे हों, बट एक उनकी नॉर्मल लाइफ जो उनकी डेली लाइफ थी, जो उनका हम कह सकते हैं ना घरेलू परिस्थिति थी, वो बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी।
शेक्सपियर जो है wonderfully and extraordinarily gifted है sister by Judith remained at home. वो अब जो है ना इमेजिनरी है, तो वो बताती है कि एक इमेजिनरी वुमेन का नाम उन्होंने जूडिथ रखा है एंड उन्होंने बोला है कि वो जो है वो अकेली घर पे रहती, वो हर समय मतलब घर का काम करती एंड शेक्सपियर जो है वो बाहर वगैरह जाके एडवेंचर करते। She was an adventurous and enthusiastic, as wild as imaginative, as eager as creative, as lively as and as agog to see the world as he was. She was not sent to school. तो वो ये कहते हैं कि जैसे शेक्सपियर थे बहुत ज़्यादा एडवेंचरस, बहुत ज़्यादा एंथुसियास्टिक, वैसे ही उनकी बहन भी हो सकती थी, बट हो सकता है उनको कभी स्कूल भेजा ही ना जाता, हो सकता है उनमें डिफ्रेंसिएशन कर दिया जाता है क्योंकि ये लड़का है और ये लड़की है, एंड लड़की के हम पर हम इतना पैसा नहीं खर्च कर सकते क्योंकि इसकी शादी पे भी पैसा लगेगा। ऑल्सो उनके पास कोई चांस नहीं होता कि वो ग्रामर वगैरह लर्न कर सके एंड वो होरेस की तरह या फिर शेक्सपियर की तरह इतनी अच्छी अच्छी राइटिंग लिख सके। Whenever she picked up a book her parents would discourage her. वो हमेशा उसे मना कर देते कि नहीं तुम्हें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, या वो उसे बिल्कुल ही मना करते कि नहीं तुम्हें पढ़ने की ज़रूरत है ही नहीं। एंड वो मतलब कि और लोग जो उसके आस पड़ोस के लोग उसका मजाक उड़ाते। ज्यूडिथ जो है मेनली यहाँ पे बताया गया है, they were substantial people who knew the conditions of life for a woman and loved their daughter, so they spoke sharply but kindly. तो उन्होंने ये बताया कि जो हम लड़कियों के बारे में उस समय अगर हम बात करते थे बहुत ज़्यादा शार्पली बात करते थे, मतलब उनके करियर के बारे में इसकी इससे शादी करनी पड़ेगी ये सब, बट काइंडली भी, क्योंकि उन्हें पता होता था कि लड़की का दिल है ऐसा, मतलब बहुत ज़्यादा जैसे कहते हैं ना हल्का दिल है, ज़्यादा झेल नहीं पाएगी टाइप ऑफ, तो वैसे ही इसमें भी दिखाया गया है। एट द सेम टाइम यहाँ पर जो मैनेजर है वो लाफ करते हैं, मतलब वो हंसते हैं at very idea of women acting. मतलब वो ये भी कहती हैं कि अगर हो सकता है बाय द चांस कि जैसे शेक्सपियर अगर कुछ भी लिखते थे एंड वो पब्लिशर वगैरह को देते तो वो आगे पब्लिश होती है एंड बहुत ज़्यादा फेमस होती है, बट वहीं अगर हो सकता है कि अगर शेक्सपियर की कोई सिस्टर होती एंड अगर वो लिखती तो पब्लिशर ही मना कर देते कि नहीं मैं किसी लड़की की बुक पब्लिश नहीं करूँगा, एंड हो सकता है वो उसी के सामने उस बुक को फेंक देते। She had a genius for fiction. हो सकता है उस लड़की के पास वो फिक्शन का जीनियस हो, बट फिर भी हो सकता है उससे कोई भी मतलब कि जो है एंड मोटिवेट नहीं होता। Then she longed to write about the lives of men and women and their ways of life around her. She was very young, looked exactly like Shakespeare, with the same grey eye and rounded brown. तो शेक्सपियर की इसमें आइडेंटिटी भी बताई गई कि राउंड जो शेक्सपियर है वो कैसे दिखते थे। एट द सेम टाइम अगर हम देखें ना इसमें तो Virginia Woolf है जो वो बताती हैं exploitation with women is not a past event. वो ये कहती है ये सिर्फ पास्ट ही नहीं है, ये प्रेजेंट में भी होता है। It happens in her own time also. वो खुद बताती है कि मेरे टाइम पे भी होता था एंड मेरे टाइम पे भी होता है एंड आगे वाले टाइम पे भी होगा।
जो वुमेन है who was born with a gift of poetry in the sixteen century was unhappy, a woman at a strife against herself. अगर हम इसे सम अप करें टोटली तो शेक्सपियर की जो सिस्टर है बाय Virginia Woolf एक हाईली गिफ्टेड गर्ल है जो कि उन्होंने ट्राई किया है to use her gift for poetry. Would have been so thwarted and hindered by the other people. तो उन्हें भी टॉर्चर किया जाता, उन्हें भी मतलब कि उस हिसाब से परेशान किया जाता कि वो जो है इस राइटिंग्स को ना लिखे। It was impossible to survive in the sixteen century. अगर मतलब कि एक हम कहते हैं अगर जूडिथ होती, अगर शेक्सपियर की एक डॉटर होती, अगर डॉटर नहीं अगर जो शेक्सपियर की सिस्टर होती तो फिर वो जो है मतलब कि दरवा अगर शेक्सपियर की जो सिस्टर होती तो वो क्या करती, वो जो है कभी भी पढ़ाई वगैरह पे इतना ध्यान ही नहीं दे पाती। हो सकता है उनके पेरेंट्स जो है उन्हें कभी पढ़ाई के लिए भेजते ही नहीं जैसे उन्होंने शेक्सपियर को भेजा था। At the same time it was impossible to survive at the sixteen century. It was the relic of the sense of chastity that awarded anonymity to women even so late in the 19th century. करते हैं इसी के साथ वीडियो को एंड, मिलते हैं अगले वीडियो में। मेनली इस वीडियो में हमने पढ़ा है कि ये एक इमेजिनरी स्टोरी है जिसमें हमने बताया है कि हो सकता है शेक्सपियर की एक सिस्टर होती एंड क्या उन्हें उतनी ही अपॉर्चुनिटीज़ मिलती राइटिंग्स वगैरह में जितनी जो है शेक्सपियर को मिली थी। तो यही सब कुछ हमने इसमें देखा है एंड हमने जो है इमेजिन किया है कि अगर जूडिथ होती तो, जो कि एक इमेजिनरी स्टोरी है एंड जूडिथ जो नेम है वो भी एक इमेजिनरी रखा गया है Shakespeare's Sister का। रियलिटी में ऐसा कोई भी इंसान जो है एग्जिस्ट नहीं करता था। एट द सेम टाइम हमने बस ये देखा है कि क्या वुमेंस को उस समय इतनी सेम अपॉर्चुनिटी मिलती है नहीं, क्या पब्लिशर्स जो हैं वो सेम टू सेम अपॉर्चुनिटी ये सेम टू सेम राइट वगैरह देते जो कि उन्होंने शेक्सपियर को दिया था, उतना ही वो राइट जो उनकी बहन को देते या नहीं देते। तो करते हैं इसी के साथ अपनी वीडियो का एंड, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर आपको आज की वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो एंड अच्छी लगी हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना एंड येस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Stay safe, stay positive, all the best and thanks for watching. Bye bye.